हाय फ्रेंड्स, आज के वर्कशॉप में हम इस छोटे से helicopter का फुल रिव्यू करेंगे। इस प्रोडक्ट को मैंने अमेजन से मंगाया था फोर हंड्रेड फिफ्टी नाइन रुपीज़ में। और उस, और उसे मंगाने के बाद मैं इसका इसका अनबॉक्सिंग वीडियो भी बनाया था। उस वीडियो का शायद आप लोगों ने देखा भी होगा। और उसके बाद मैं इसे लगभग दो तीन दिन इसे 20 से 25 बार फुल चार्ज किया और इसे डिस्चार्ज किया। यानी कि मैं इसे फुल चार्ज कर करके इसे मैं इसे फ्लाइट करके देखा ये किस तरीक़ा से उड़ता है, इसका जो स्टेबिलिटी है वो कितना है, ये किस तरीक़ा से उड़ता है, यहाँ पर क्या क्या सेंसर लगा हुआ है, ये किस तरीक़ा से काम करता है, इसमें इसका जो रिमोट है उसमें जो दो दो बटन दिया है वो किस तरीक़ा से काम करता है, कौन कौन सेंसर लगा हुआ है। मैं ये सारा एक्सपीरियंस आज आप सबको शेयर करूँगा। और ये सब देखने के बाद यदि आपको यह ये helicopter पसंद है आप इसे खरीद सकते हो। ये तो मेनली बच्चों के लिए बनाया गया है, वो भी छोटे बच्चों के लिए नहीं, चार से पाँच साल के ऊपर से बच्चों के लिए ये मेनली बनाया गया है। मेरा जितना भी एक्सपीरियंस है वो सारा एक्सपीरियंस मैं आपको सभी को शेयर करता हूँ। उसके बाद यदि आपको यदि ये helicopter पसंद है तो आप अमेजन से मंगा सकते हो। अभी जो ये helicopter नीचे में रखा हुआ है, चलिए अब हम इसके रिमोट से स्विच देते हैं। स्विच देते हैं, ये इसका देखिए आप, ये उड़ना शुरू हो चुका है। ये ऐसे ही उड़ता है, इसका स्टेबिलिटी ज़रा भी नहीं है। ये हमेशा इधर से उधर, इधर से उधर करते रहता है और इस ये जो helicopter है चारों बगल रोटेट करते रहता है। और ये नीचे जब जाएगा, इसके नीचे यदि कुछ भी आ जाएगा तो वो उसे सेंस कर लेगा और फिर से ऊपर उड़ना शुरू कर देगा। मैं इसके सेंसर के बारे में बाद में मैं आपको बताऊंगा आगे। ये आप देख सकते हो, ये टकराएगा, टकराने के बाद गिर जाता है। तो गिरने के बाद ये इसका जो पंखी है, मतलब कि ये स्टॉप हो जाता है। फिर इसे आप रखोगे कहीं पे, फिर जब आप स्विच दोगे तभी ये रोटेट करना शुरू होगा। मतलब कि इसका पंखी फिर से तभी ये रोटेट करना शुरू होगा। ये देखिए अभी उड़ रहा है, कहीं से जब ये टकराएगा, टकरा के जब नीचे गिरेगा तो इसका कंटिन्यूटी जो मतलब कि इसका जो कनेक्शन रहता है रिमोट से वो बंद हो जाता है। और जब तक इसे फिर से स्विच नहीं करोगे तब तक ये बंद ही रहेगा। फिर से इसे हम जब हम उठा कर रखेंगे और स्विच देंगे तब ये फ्लाई करना शुरू होगा। और इसका जो बॉडी बनाया गया है वो बहुत ही पतले प्लास्टिक से बनाया गया है और बहुत ही लचीला है, इसलिए ये इतना ही देर में लगभग कितना बार टकरा गया है, लेकिन इसके इसका जो बॉडी में है ज़रा भी नहीं टूटा है। आप देख सकते हो। मैं आपको और भी इसको टकरा के दिखा दे रहा हूँ। ये हमेशा इधर से उधर करते रहता है, जाहिर सी बात है यहाँ पर दीवार है तो ये टकराएगा ही, हमेशा ये टकराता है, लेकिन इसके बॉडी में कुछ नहीं होता है। इसीलिए इसका बॉडी जो है बहुत ही पतला प्लास्टिक और लचीला बनाया गया है। मैं इसका बॉडी भी आपको मैं आपको दिखाऊंगा लास्ट में। चलिए अब हम इसके नीचे हाथ दे के देखते हैं। देखो जब हम इसके नीचे हाथ देते हैं तो ये खुद ब खुद ऊपर भाग जाता है, मतलब कि इसके नीचे एक सेंसर लगा हुआ है जो कि सेंस कर लेता है कि इसके नीचे कुछ है और ये ऊपर भाग जाता है।
ये आप देख सकते हो फिर से ये टकराएगा, ये, ये टकराता है, लेकिन ये जब ये गिर जाता है नीचे, एक, एक बार यदि ये नीचे गिर गया तो इसका जो रिमोट है, रिमोट से इसका टूट जाता है कनेक्शन, और इसका जो रिमोट है वो भी ठीक तरह से फंक्शन नहीं करता है। ये जो क्लिप है ये अनबॉक्सिंग वीडियो का क्लिप है। जब इसे मैं पहले दिन चलाया था, वो उड़ाया था, तो ये इस तरीका से सबसे ऊपर जाके छत में सट जाता है और ऐसे ही फ्लाई करते रहता है। और जब इसे हम दो तीन बार बटन दबाते हैं तब भी ये नीचे नहीं आता है, मतलब कि इसका जो रिमोट है वो भी ठीक से काम नहीं करता है। और ये खुद ब खुद थोड़ी देर के बाद ये नीचे आएगा। आप देखना, ये थोड़ी देर के बाद खुद ब खुद ये नीचे आएगा, ये आप देख सकते हो। अब ये ऊपर नहीं जाएगा, अब ये सेंस करेगा जब नीचे तो थोड़ा ऊपर जाएगा, लेकिन पूरा ऊपर नहीं जाएगा, जिस तरह से अभी छत में सटा हुआ था, ये आप देख सकते हो। अभी जो है इसका थोड़ा सा स्टेबिलिटी ठीक है, ये पहले दिन का वीडियो है, लेकिन आज जो मैं वीडियो बनाया है उसमें ज़रा भी इसका स्टेबिलिटी नहीं है, इधर से उधर इधर से उधर हमेशा उड़ता है। चलिए मैं आपको फिर से उड़ा के एक बार दिखाता हूँ। लेकिन इसका जो बॉडी बनाया गया है वो बहुत ही बढ़िया बनाया गया है, कितना भी ये टकरा के गिरता है इसका तो ये नहीं टूटता है। अब ये जो है ये डिस्चार्ज हो चुका है। चलिए अब मैं दिखाता हूँ जब ये डिस्चार्ज हो जाता है तब ये किस तरीक़ा से फंक्शन करता है। चलिए हम रिमोट लाते हैं, जब इसे ऑन करते हैं। देखिए ऑन करते ही ये थोड़ा देर चलता है फिर बंद हो जाता है, क्योंकि ये डिस्चार्ज हो चुका है। अब इसे मैं इसे फिर से प्रेस करता हूँ, ये थोड़ा देर चलेगा इसका मोटर, फिर बंद हो जाएगा। इसी तरीक़ा से ये करते रहता है। तो चलिए अब हम इसके हर एक पार्ट के बारे में बताते हैं ये किस तरीक़ा से वर्क करता है। इसके साथ हमें एक helicopter मिल जाता है और ये एक छोटा सा रिमोट और ये एक बहुत ही छोटा सा यूएसबी केबल। इस यूएसबी केबल को मैं ज़रा भी यूज नहीं किया, मैं अपने मोबाइल के चार्जर से ही इसे चार्ज किया। तो चलिए अब हम इस इसके बॉडी के बारे में आपको बता दे रहा हूँ, इस helicopter के बॉडी के बारे में। इस ये जो है बहुत ही पतला प्लास्टिक से बनाया गया है, कौन सा प्लास्टिक है वो मुझे नहीं मालूम, लेकिन यहाँ पे चार पंखी है, दो ऊपर दो नीचे, और एक क्लॉकवाइज रोटेट करता है तो एक एंटी क्लॉकवाइज। और इसका पंखी आप देख रहे हो कितना लचीला है, बहुत ही पतला है और बहुत ही ज़्यादा लचीला है, इसीलिए ये कहीं से टकरा भी जाता है तो इसका जो पंखी है या फिर कुछ भी है ये नहीं टूटता है। और यहाँ पर आप देख सकते हो एक मोटर है, मोटर में गियर वगैरह लगा हुआ है ताकि इसका जो पंखी का स्पीड है वो और भी ज़्यादा स्पीड हो जाए, मतलब कि रोटेशन ज़्यादा हो जाए। और यहाँ पे एक आईआर रिसीवर दिया गया है। जब इसके रिमोट से आईआर रेज इमिट होता है, यानी कि जब इसके बटन को जब हम प्रेस करते हैं तो यहाँ पर सेंड होता है, डाटा सेंड होता है और ये रिसीव करता है। उसी तरीक़ा से ये काम करता है, ये इंस्ट्रक्शन रिसीव करता है और ये काम करता है। यहाँ पे एक छोटा सा स्विच दिया गया है, बहुत ही छोटा सा स्विच। जब हम इसे ऑन करते हैं तो यहाँ पर जो एलईडी है वो जलता है। ये जो एलईडी बल्ब है वो लाल और ब्लू कलर में ब्लिंक करते रहता है।
यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पे जब हम इसे ऑन करेंगे तो ये खुद ब खुद इसका जो पंखी है वो रोटेट करना शुरू हो जाता है, यानी कि ऑन हो जाता है और चलना शुरू कर देता है। जबकि अब इसका जो रिमोट है अभी ऑन नहीं है। अब यहाँ पे एक पोर्ट दिया गया है, चार्जिंग पोर्ट, चार्जिंग जैक, जिससे आप इसे चार्ज कर सकते हो। किसी भी मोबाइल चार्जर से इसे चार्ज कर सकते हो। इसे लगाने के बाद यहाँ पे एक छोटा सा रेड कलर का लाइट जलेगा। चलिए हम स्विच ऑन करते हैं। आप देख सकते हो यहाँ पे एक छोटा सा एलईडी है, वो जलता है और जब ये फुल चार्ज हो जाएगा तो ये खुद ब खुद ये, ये एलईडी बंद हो जाएगा। और इसका जो चार्जिंग का टाइम है वो दस लगभग आधा घंटा से पैंतालीस मिनट है। और इसके नीचे में आप देख सकते हो एक बल्ब दिख रहा है। ये एक्चुअली बल्ब नहीं है, ये सेंसर है। यही आप, यही जो है अभी मैं आपको दिखा रहा था। जब इसे इसके नीचे में आप हाथ रखते हो या कुछ भी, जब ये ज़मीन पर गिरता है तो ये सेंस कर लेता है और फिर से ये ऊपर हो जाता है। यहाँ पर जो एलईडी है इसके बारे में तो मैं बता ही दिया। जब इसे ऑन करते हैं तो ये हमेशा जलते रहता है। इसका आप बॉडी देख सकते हो कुछ इस तरीके का है। और यहाँ पे आप देख सकते हो एक मोटर है और इसके नीचे जो है एक बैटरी भी लगा लगाया गया है। और इसके स्पीड को बढ़ाने के लिए गियर वगैरह लगाया गया है। इसका मोटर तो स्पीड चलता ही है, लेकिन यहाँ पे जो गियर लगा दिया गया है इसके कारण इसका पंखी का स्पीड और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। और यहाँ पे दो दो पंखी लगाया है, यानी कि चार चार पंखी लगाया गया है, दो ऊपर दो नीचे, एक क्लॉकवाइज और एक एंटी क्लॉकवाइज रोटेट करता है। अब यहाँ पे एक रिमोट है, यहाँ पर इस रिमोट में दो बैटरी लगता है, जो रिमोट में बैटरी लगता है वही बैटरी लगता है। ये इस रिमोट के साथ ये बैटरी नहीं आया था, मुझे खुद से लगाना पड़ा। और यहाँ पर दो ऊपर में इसे स्विच दिया गया है और यहाँ पे एक तीसरा स्विच है जो इस रिमोट को ऑन करता है। जब इसे ऑन करते हैं तो यहाँ पर जो एलईडी है वो जलता है। और यहाँ पर दो दो स्विच है, एक जो है इसे ऑन और ऑफ करने के लिए है, और ये जो है इसे जब हम प्रेस करते हैं तो इसका जो स्पीड है और भी ज़्यादा बढ़ जाता है, यानी कि ऊपर की तरफ उठता है। लेकिन अभी ये काम नहीं कर रहा है, मतलब कभी काम करता है कभी नहीं करता है। ठीक से इसका रिमोट इस पर ये काम नहीं करता है। चलिए मैं आपको इसे फ्लाई करके दिखाता हूँ। जब इसे स्विच दिए तो ये रोटेट करना शुरू हो गया, फिर से जब प्रेस प्रेस किए तो ये बंद हो जाएगा। कुछ इसी तरीक़ा से काम करता है और कभी-कभी ये करता है काम, कभी-कभी नहीं भी करता है। हम helicopter को हाथ में ले लेते हैं और अब हम इसके स्विच से इसे कंट्रोल करेंगे, देखेंगे कैसे ये काम करता है, इसका कौन सा स्विच कौन सा काम करता है। देखिए अभी जो प्रेस किए तो ये नहीं चल रहा है, फिर से जब हम इसे प्रेस करेंगे तो ये चलना शुरू हो जाएगा और इसी बटन को जब हम फिर से प्रेस करेंगे तो ये बंद हो जाएगा। यानी कि इस बटन का जो काम है इसे स्टार्ट करना और बंद करना, इस बटन का यही दो काम है। एक बार जब प्रेस करेंगे तो ये ऑन होगा, फिर प्रेस करेंगे तो ये बंद हो जाएगा। लेकिन कभी-कभी ये काम करता है, कभी-कभी नहीं करता है। और इसका जो ये बटन है ये मेनली क्या चीज़ के लिए ये मुझे नहीं पता। जब पहली बार जब इसे चलाए थे, इसे हम प्रेस किए थे तो ये ऊपर की तरफ उड़ता था, लेकिन अभी जब प्रेस करते हैं तो ये और नीचे की तरफ, मतलब इसका स्पीड और कम हो जाता है। यानी कि इसका जो रिमोट है वो ठीक से काम नहीं कर, कर रहा है। इसीलिए ये छोटे छोटे बच्चों के लिए बनाया गया है। इसमें जो सेंसिटिविटी है वो, वो ज़्यादा नहीं है, बहुत ही कम है इसका सेंसिटिविटी।
और इसे एक बार ऑन करके छोड़ दोगे इस helicopter को, उसके बाद इस रिमोट को ऑन ऑफ करके छोड़ दोगे तो इससे उसके बाद कुछ नहीं पता चलेगा, मतलब कि इसे छोड़ दोगे तो ये उड़ता ही रहेगा हमेशा। फिर से इसे ऑन करके इसे ऑफ करना होगा। इसका जो कवर है उसके ऊपर कुछ फंक्शन दिया गया है, उसके बारे में आपको बता दे रहा हूँ। एक सीड ऊपर में लिखा है और यहाँ पर आप देखिए इंडक्शन फ्लाइट, इसका जो मॉडल नंबर है L H one eight zero two R. यहाँ पर लिखा हुआ है helicopter dual mode control flight, मतलब इसका दो स्विच है इसीलिए डुअल मोड है ये। यहाँ पर आप ऊपर में देख सकते हो इंडोर आउटडोर दोनों फ्लाई कर सकता है। कूल्ड लाइट, लाइट के बारे में दिया गया एक लाइट है और थ्री डी फ्लाइट, ये तीनों डायरेक्शन में ये फ्लाइट फ्लाई कर सकता है। और वोल्टेज प्रोटेक्शन सिस्टम भी इसमें दिया गया है। और जब ये उड़ता रहेगा इसके नीचे जब हाथ दोगे तो ये सेंस करके ऊपर चले जाएगा, वही बताया गया है। और इसके चारों तरफ वही फंक्शन सब बताया गया है सब जगह। हाय गाइस, यदि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कर देना और मुझे सपोर्ट करना। धन्यवाद।